दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बहुत ही फोकस्ट और पिन पॉइंट टॉपिक की जिसका नाम है हाई टिबियल ऑस्टियाटमी हाई मतलब उपर की तरफ टिबियल मतलब पैर की जो हड़ी होती है उसका नाम टिबिया होता है ऑस्टियाटमी मतलब की हम उसको काट के सीधा या टेड़ा चोटा या बड़ा किसी भी एंगल में हम ऑस्टियाटमी कर सकते हैं हाई टीबिल ऑस्टियो आर्थ्राइटिस में ऑस्टियो आर्थ्राइटिस जो की एज रिलेटेड हमारे जॉइंट्स का घिसना उसको कहते हैं जब हमारा इवॉलुशन हुआ मंकी से मैन की तरफ तो हमारे जो इनसान थे वो दो पैरों में खड़े होके चलने लगे वेट एक बार में पूरा 100% एक पैर पे आने लगा वाइल वॉकिंग हिप जॉइंट जो है हमारे कुले का जो जॉइंट है वो थोड़ा अंदर की तरफ हो गया और हमारा नी और आंकल ये एक सिधाई में आ गए जिसके कारण effectively हमारा वेट जो है वो घुटने के अंदर की तरफ से पास होने लगा इस कारण से अंदर से घुटना ज़्यादा घिसने लगा और सारे बुजूर्गों के लोग as we age जैसे जैसे हम वृधा वस्था की तरफ जाते हैं हमारे घुटने टेड़े होने लगते हैं घुटनों के कार्टिलेज यानि कि उसका गद्दा पूरा घिस जाता है उस समय हम ग्रेट फोर आर्थराइटिस में पहुंच जाते हैं और यूजुली समाने तहां ग्रेट फोर आर्थराइटिस में टोटल नी रिप्लेस्मेंट के अलावा कोई option बचता नहीं है उस stage से पहले अगर अक्सिस को जो की घुटने के अंदर से पास होती है उसे बाहर की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं ताकि वो उस भाग से जाने लगे हमारा वजन जहां का कार्टिलेज अभी भी स्वस्त है इस operation को इस शल्ले क्रिया को हम बोलते हैं high tibial osteotomy जहां पर पैर की हड़ी को उपर से थो हमारा एंकल यह तीनों एक सिधाई में ना जाएं यह बहुत छोटा operation है magnitude of surgery is not as compared to total knee replacement उस से थोड़ी छोटे लेवल की surgery आप इसे मान सकते हो और इसके results बहुत promising हैं इसके बाद कुछ restrictions to totally replacement के बाद होती हैं जैसे की high activity sports नहीं कर सकते हम jumping नहीं कर सकते हम running नहीं कर सकते हम कि स्कॉट्स नहीं कर सकते comfortably पर यह सारे रेस्ट्रेक्शन हाइटी विल ऑस्टियोटमी के बाद नहीं होते हैं आप एकदम अपने नी को अपने घुटने को वैसे यूज कर सकते हैं जैसे पहले करते थे तो आज मैं इस पर्टिकुलर टॉपिक को ही डिसकस करना चाहता था अपने जोड को कैसे बचाना है नी रिप्लेस्मेंट से पहले ही इसके बारे में अगर कोई भी क्वेरीज हैं आप इसके बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं इग्जाक्टली क्या होती है सर्जरी स्टेप्स क्या होते हैं हीलिंग में क्या टाइम होता है करते हैं इसकी लाइफ कितनी होती है सक्सेस रेट क्या है इन सारी क्वेश्चेंज का अगर आपकी कुछ क्वेरीज हैं इसका मैं जवाब देता रहूंगा जैसे जैसे आपके सवाल आते रहेंगे ताकि आप इस टॉपिक को जादस जादस समझ सकें फाइनेंशियली भी दिस ऑप्षिन यह वाला ऑप्षिन जो है ज़्यादा चीप है ऐस कंपेर टू टॉटल नी रिप्लेस्मेंट और सबसे बड़ी बात हमें यह संतुष्टी होती है कि हमारा अपना घुटना हमारे शरीर का जो अपना भगवान का दिया वा घुटना वही ह है उसी से हम काम कर रहे हैं प्रॉस्थिस हैव मेनी अधर कॉम्प्लिकेशन सौल सो लूजनिंग हो जाती है टोटल नी रिप्लेस्मेंट की प्रॉस्थिस में प्रॉस्थिस के साथ की बोन कच्ची होती है वहाँ पर फ्रैक्चर के चैंसर्स ज्यादा होते हैं पर हाई टी की तरह ही उतना ही मजबूत रहता है जितना पहले था तो दोस्तों इसी के साथ मैं आज आज आगया लेना चाहूंगा प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आपके मन में कोई भी शंका है शंशे हैं questions है queries हैं वो आप जरूर पोस्ट करिए I'll be very happy to answer them thank you very much